Hey guys, welcome to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में हम प्रिंटेड कपड़े में से पैचेस काट के Kurti के गले का एक सुंदर सा design बनाएंगे। इस design को बनाने के लिए आप प्रिंटेड या एम्ब्रॉयडरी वाला Fabric यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर printed Fabric का इस्तेमाल कर रही हूँ जिसके ऊपर मोटिफ थोड़े दूर दूर बने हुए हैं। आपको भी एम्ब्रॉयडरी वाला या printed Fabric इस तरह का लेना है जिस पर design थोड़ा दूर दूर बना हो, ताकि इसको अलग से काट के हम इस्तेमाल कर सकें। तो यहाँ पर मैंने ये प्रिंटेड पैचेस काट लिए हैं और अब इसको हम फ्यूज़ पेपर के ऊपर चिपकाएंगे। अब यहाँ पर मैंने एक पैच को सीधी तरफ से चिपकाया है और दूसरे पैच को उल्टी तरफ से, क्योंकि मुझे इन दोनों का डायरेक्शन ऑपोजिट रखना था। और जिस printed Fabric का मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है इसमें रॉन्ग साइड पर भी प्रिंट बराबर ही दिख रहा था और कलर में ज़्यादा डिफरेंस नहीं था, इसलिए मैंने इस तरह से इनको ऑपोजिट डायरेक्शन में चिपका लिया है। लेकिन अगर आपके printed Fabric में रॉन्ग साइड पर प्रिंट नज़र नहीं आ रहा है या फिर आप एम्ब्रॉयडरी वाला Fabric यूज़ कर रहे हैं तो आप पैचेस को इस तरह से नहीं चिपका पाएंगे। तो इस तरह से दोनों पैचेस को मैंने काट कर अलग कर दिया है और यहाँ से मैं पैच का एक्स्ट्रा Fabric काट रही हूँ। थोड़ा थोड़ा कपड़ा मैंने यहाँ छोड़ा है और बाकी कपड़ा मैंने काट दिया है। अब हम इस पैच के उल्टी तरफ पेन से इस design की बाउंड्री मार्क करेंगे। ये देखिए, प्रिंटेड design की बाउंड्री मैंने इस तरह से मार्क कर ली है। अब यहाँ पर मैंने एक प्लेन ब्लैक Fabric लिया है और इसके ऊपर हम इस पैच को उल्टा करके रखेंगे और जो निशान हमने पेन से लगाया है बिल्कुल उसके ऊपर हम बिल्कुल बारीक सिलाई से इस तरह सिलेंगे। ये देखिए, हमें यहाँ पर बिल्कुल बारीक सिलाई से सिलना है, मोटे बखिए से नहीं सिलना है, इस तरह। अब यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े को काट देंगे और इसके ऊपर छोटे-छोटे नॉचेस लगाएंगे। ये छोटे-छोटे कट्स लगाते हुए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो हमने सिलाई लगाई है बारीक वाली वो ना कटने पाए। अब पिछले कपड़े को हम छोटा सा कट लगाएंगे इस तरह और इसको हम सीधा कर देंगे इस तरह। किसी नुकीली चीज़ की मदद से हम बिल्कुल अच्छे से इसको बाहर की तरफ पुश करेंगे और सीधा करेंगे और अब हम इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे।
तो यहाँ पर दोनों पैचेस मैंने इसी तरह से बनाकर तैयार कर लिए हैं। इनको अच्छे से प्रेस कर लिया है और अब हम गला तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने पेस्टिंग वाली बुकरम ली है। इसकी लंबाई मैंने ली है साढ़े सोलह इंच और चौड़ाई ली है साढ़े चार इंच। अब यहाँ पर मैंने तीन इंच चौड़ा और सात इंच लंबा गोल गला ड्रॉ कर लिया है। इसके नीचे पॉइंट सिक्स इंच चौड़ा हमें एक पैनल बनाना है। इस पैनल की लंबाई हमें तकरीबन आठ इंच रखनी है। तो इस तरह से पैनल ड्रॉ करने के बाद हम इसको नीचे से गुलाई वाली शेप दे देंगे और गोल गले की साइड में हम एक इंच चौड़ा बॉर्डर ड्रॉ करेंगे। तो इस तरह से एक एक इंच की दूरी पर हम निशान लगाएंगे और इन निशानों को आपस में जोड़ देंगे इस तरह। अब हम इस गले की कटिंग कर देंगे इस तरह से। बिल्कुल सफाई से हमें गले की कटिंग करनी है। जो निशान हमने पेन से ड्रॉ किए हैं बिल्कुल उनके ऊपर हमें काटना है। तो इस तरह से मैंने गले की कटिंग कर ली है और अब हम इस गले के ऊपर एक कपड़ा चिपकाएंगे। जो Printed Fabric मैं designing के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ उसके साथ ही मैचिंग मैंने प्लेन कपड़ा यहाँ पर चिपकाया है गले के ऊपर। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को काट देंगे। तो इस तरह से कपड़े के ऊपर गले को मैंने चिपका लिया है। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को इस तरह से फोल्ड करेंगे गले के ऊपर और सिलाई लगा देंगे। बिल्कुल सफाई से हमें कपड़े को फोल्ड करना है यहाँ पर, ये देखिए। तो यहाँ पर गला मैंने तैयार कर दिया है। अब हम इसको Kurti के ऊपर सिलेंगे। गले को बीच में से फोल्ड करके इसका सेंटर मार्क करेंगे इस तरह। Kurti की रॉन्ग साइड पर हम गले को उल्टा करके रखेंगे और बुकरम के बिल्कुल साथ-साथ बारीक बखिए से सिलाई लगाएंगे। अब हम अंदर से एक्स्ट्रा कपड़े को काट देंगे और छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे इस तरह। अब हम इसको सीधा करेंगे और इसके चारों तरफ सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा रफली सिलाई लगाई है क्योंकि इसके ऊपर मुझे लेस अटैच करनी है।
लेस लगाने से ये सिलाई नीचे दब जाएगी और नज़र नहीं आएगी। तो इस तरह की समोसा ट्रायंगल्स वाली लेस मैंने ली है इसके ऊपर अटैच करने के लिए। इस तरह से किनारी पर हम इस लेस को रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी तरह की लेस लगानी है, आप अपनी पसंद की कोई भी लेस यहाँ पर लगा सकते हैं। बस लेस बहुत ज़्यादा चौड़ी नहीं होनी चाहिए और थोड़ी सी फ्लेक्सिबल होनी चाहिए, यानी कि आसानी से घूम घूम कर लगने वाली होनी चाहिए। तो इस तरह से मैंने इस गले के चारों तरफ लेस को अच्छे से अटैच कर लिया है इस तरह। अब इसके ऊपर एक और सिलाई लगाएंगे और बिल्कुल मजबूती से लेस को यहाँ पर अटैच कर देंगे। अब इस तरह से लेस को अटैच करने के बाद हम अपने पैचेस को गले के ऊपर अटैच करेंगे, जो कि हमने प्रिंटेड कपड़े में से काट कर तैयार किए थे। इस गले के दोनों तरफ मैं पैचेस को इस तरह से प्लेस कर रही हूँ। अच्छे से इनको सेट करने के बाद एक बार पिन लगा लीजिए इस तरह, और उसके बाद यहाँ पर हम एक कच्चा टांका भी लगा लेंगे ताकि पक्की सिलाई लगाते हुए ये पैचेस अपनी जगह से ना हिलें। इस तरह कच्चा टांका लगाने के बाद हम बिल्कुल सेम कलर के धागे से इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर मैंने मशीन में काले रंग का धागा डाल लिया है और बिल्कुल बारीक सिलाई से इन पैचेस के चारों तरफ हमें बिल्कुल सफाई से सिलना है। पैच की किनारी से ज़्यादा दूरी पर हमें सिलाई नहीं लगानी, नहीं तो पैच उठा उठा नज़र आएगा। और इसी तरह से दोनों पैचेस को मैंने अच्छे से सिल लिया है और गले का design भी ये बनकर तैयार हो गया है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.